नमस्कार सिर्टी पोस्ट में आपका स्वागत है मैं हूँ श्रकान प्रतियूस आपको पता है कि विहार में पूर्ण सराबंदी है और सराब पीने वाले बिचने वाले कानून के नजर में बहुत बड़े दोसी हैं और उनको जेल भी भेज़े जाने का प्रावधान है सराबंदी कानून के तहट जेल में एक बंद आरोपी की जमानत अरजी सिर्कार करते हुए कोट में एक अनोखा फैस्टा सुनाया है सिख पूरा नयाले की डंद दिकारी ने तीन दिसम्बर से जेल में बंद आरोपी को पीम केर्स फंड में 15,000 रुपे जुर्माना रासी जमा करने के सर्थ पर जेल से जमानत पर दिया होने का आदिस दिया है तो अगर आप सराव के सोखिन हैं सराव बंदी में भी सराव पी रहे हैं पकड़े गए तो आपको जमानत लेने के लिए हो सकता है कि पीम केर्फंड में कुछ डालना पड़ेगा क्योंकि पीम केर्फंड में 15,000 रुप्या देकर इस सरावी को कोट से जमानत मिल गई है सरावंदी कानून के तहट बिशेश नयाधिस के डिजे द्विती राजीव कुमार ने सरावंदी कानून के उलंगन के मामले में गिरफतार सुरज कुमार की जमान तरजी के मामले पर बहस को सुना और बहस के बाद उन्होंने कहा कि सराव पीना और बिचना दुनों अपराद है लेकिन यहां सराव पीने का आरूप है ऐसी सिती में एकसर पर जमानत दी जाएगी आरूपी को PM केर्ष फंड में 15,000 रुपया जमा करना होगा न्याले का देश पर आरूपी ने प्रधान मंत्री केर्ष फंड में 15,000 किरासी जमा की और उसके बाद जमान तरजीस उससे मिल गई और जिल से उरिहा हो गया सिक्पुरा न्याले की सनोखे फैसे की चर्चा पूरे प्रदेश भर में हो रही है और यह चर्चा तक पूरे देश भर में फैल सकती है सरबंदी कानून की तरफ से सरकार की और से बहाल विशेस लोक अभ्योजक का काना है कि 3 दिसंबर को नालंदा जी लेके एक आरोपी सुरोजकुमार को सराब के साथ वरवीगा पुलिस ने गिरफ्तार किया था जिसे न्याले के आदेश से जेल भेज दिया गया था कानून में सराब पीने वाले आरोपियों परशक्ती वाले प्रवधानों में प्रिवर्तन करने के भी चर्चा हो रही है और इस बिस न्याले ने जो नई न्याईक प्रमप्रा के सुरुवात की है पीम केर्स फंड में पैसा जमा करके आप जमानत ले सकते हैं उसकी चर्चा पुरे देस भर्वे हो रही है